हेलो दोस्तों मैं हूँ आपके साथ कविता राना 2 सितंबर के दिन टीवी इंडस्ट्री के पॉपलर एक्टर सिधार शुकला ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया कहां जा रहा है कि भई हार्ट अटेक की वज़े से सिधार शुकला की मौत और उनका अंतिम सल्सकार एक दिन बाद उनके परिवार और करीबी दोस्तों की मौचिदगी में हुआ अब सिधार शुकला की मौत के बाद शेहनाज गिल एकदम विखर से गई है अक्ट्रिस खुद को इस सदमे से बाहा नहीं निकाल पा रही है दर्शकों के बीच सिधार शुकला और शेहनाज गिल की जोड़ी काफी फेमिस अब ऐसे में टीवी एक्ट्रिस पवित्रा पुनिया ने सिधार शेहनाज के रिष्टे को लेकर बड़ा खुलासा किया है सिधार साल 2019 में सिधिनाज की मुलाकात देखे बिग बॉस 13 में हुई थी और इस जोड़ी ने जल्द ही दाशकों के दिलों में अपने एक खास जगह बना ले थी किसी को उम्मीद नहीं थी कि भाई घर के बाहर उनका रिष्टा इतना ही मजबूत रहेगा इस जोड़ी ने अपने रिष्टे को कंफरम करने में हमेशा से परहेस किया हाला कि देखिए दोनों ने एक दूसरे को अच्छा दोस्त ही बताया तो अब एक बस चौदा की कंटेंस्टन रही पवित्रा पुनिया ने सिधार शुपला और शेहनाज गिल की बॉर्डिंग को लेकर बड़ी बात गही है एक्ट्रिस ने एक लीडिंग वेबसाइट से बातचीत में बताया कि आज मैं जब शेहनाज को देखती हूँ तो रूख आप जाती है कई लोग उनके जैसा रिष्टा होने का सपना देखते थी मैं ये नहीं कहूँगे कि भई ये दोस्ती थी या बॉर्फरेंड गर्फरेंड थे ये रिष्टा पती-पती से कम नहीं था सोनी, महिवाल, रोमियो जूलियट के बाद लोग सिधार शेहनाज को याद करेंगी फैंस इस जोड़ी के दिवाने हैं, मैं शेहनाज और सिध की जोड़ी के प्यार में पागल थी और मुझे उमीद है कि भई इस दुख से जल से बहार आएंगी तो आपको बता दे, सिधार के रिधन के बाद इस तरह की खबरे भी आई थी बात करें पवित्रा पुनिया और सिधार शुकला की तो भई दोनों ने साल 2011 में लव्यों जिंदगी में एक साथ काम किया था हाला कि शुरुआत में दोनों की अच्छी दोस थी नहीं लेकिन इस बारे में पवित्रा पुनिया ने बताया कि उस समय मुझे लगता था कि होगा हीरो अपने घर का और हम एक साथ शौट नहीं देंगे ये शो देखे छे महीने तक चला जब हम एक अवार्ड शो के लिए मकाओ गए तो हमारे बीच अच्छी बॉंडिंग थी तो सिधार शुकला बहुत प्रोटेक्टिव और जेंटलमेन थे और शो के खत्म होने के बाद हमारी बॉंडिंग और अच्छी हो गई थी तो भाई आपको बदाते चलें कि पवित्रा पुनिया बिग बॉस 14 में नज़र आई थी और उस दौरान सिधार पवित्रा पुनिया को सपोर्ट करते हुए भी नज़र आई थे और वो उनकी टीम का हिस्सा भी रही थी वैसे पवित्रा पुनिया के इस खुलासे पर आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताईएगा